आज की इस क्लास में हम छत्तीसगढ़ की 2011 की जनगणना का अध्ययन करने वाले हैं। इसमें हम जनसंख्या, जनसंख्या का घनत्व, जनसंख्या वृद्धि दर, लिंगानुपात, साक्षरता दर, महिला और पुरुष का अलग अलग और समेकित आंकड़े, नगरीय जनसंख्या, ग्रामीण जनसंख्या, अनुसूचित जाति जनसंख्या, अनुसूचित जनजाति जनसंख्या के संबंध में जो भी आंकड़े हैं उनका रिवीजन करेंगे। साथ ही साथ इन आंकड़ों का एक सारांश एक साथ देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का क्लास। जनसंख्या 2011 के जनगणना के आधार पर छत्तीसगढ़ की जनसंख्या कुल दो करोड़ पचपन लाख पैंतालीस हजार एक सौ अट्ठानवे है। इस डाटा का मैंने एक विजुअल trick भी बनाया हुआ है, दिमाग में इसे छापने में शायद आपकी कुछ मदद कर पाएगा। यदि हम देखें तो हम पाएंगे कि छत्तीसगढ़ के मैदानी क्षेत्र में अधिकतम जनसंख्या का संकेंद्रण है। कारण यहाँ पर विकास के अनुकूल वातावरण और इंफ्रास्ट्रक्चर है, बहुत क्षेत्र है। यदि हम सर्वाधिक जनसंख्या की बात करें तो प्रदेश की राजधानी रायपुर इक्कीस दशमलव छः शून्य लाख जनसंख्या के साथ प्रथम स्थान पर है। वहीं बिलासपुर 19 लाख और दुर्ग का 17 लाख जनसंख्या के साथ क्रमशः द्वितीय एवं तृतीय स्थान है। सबसे कम जनसंख्या की बात करें तो नारायणपुर जिला प्रथम स्थान पर है। यहाँ पर केवल एक दशमलव तीन नौ लाख लोग ही निवास करते हैं। जनसंख्या के आधार पर छत्तीसगढ़ को देश में स्थान दें तो केवल राज्यों और संघ शासित प्रदेशों के साथ अखंड भारत में भी दोनों में ही सोलहवां स्थान है। इस तरह से हमने सर्वाधिक जनसंख्या, कम जनसंख्या और कुल जनसंख्या एवं देश में छत्तीसगढ़ का स्थान के बारे में स्टडी किया। जनसंख्या घनत्व। जनसंख्या घनत्व का मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर में कुल निवास करने वाले लोगों की संख्या से है। यदि हम इस आंकड़ों पर जाएं तो देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में एक सौ नवासी लोग प्रति स्क्वायर किलोमीटर में निवास करते हैं।
मैंने इस डेटा को सरलता से याद करने के लिए एक विजुअल ग्राफिक डाला हुआ है, उस पर आप ध्यान देंगे तो आसानी से आपको याद हो जाएगा। जनसंख्या का सर्वाधिक घनत्व दुर्ग जिला में देखने को मिलता है। यहाँ प्रति स्क्वायर किलोमीटर सात सौ निन्यानवे लोग निवास करते हैं। वहीं सर्वाधिक कम जनघनत्व नारायणपुर जिले का है। यहाँ केवल 30 लोग प्रति स्क्वायर किलोमीटर में निवास करते हैं। जनघनत्व के आधार पर भारत में स्थान देखें तो केवल राज्यों में छत्तीसगढ़ का स्थान बीसवां और संघ शासित प्रदेशों को शामिल कर लें तो यह स्थान छब्बीसवां हो। जनसंख्या वृद्धि दर है। वर्तमान जनगणना के आधार पर प्रदेश में बाईस दशमलव छः एक प्रतिशत की वृद्धि दर रिकॉर्ड किया गया। संबंधित एक दशक में चार दशमलव तीन चार प्रतिशत की वृद्धि हुई, क्योंकि पिछली जनगणना 2001 में सिर्फ अठारह दशमलव दो सात प्रतिशत की जन जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई थी। सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर जो है बलौदा बाजार का है उनचास दशमलव आठ सात प्रतिशत। वहीं सर्वाधिक कम वृद्धि दर दक्षिणी सीमावर्ती राज्य सुकमा में देखा गया, केवल आठ दशमलव एक छः प्रतिशत वृद्धि के साथ। प्रदेश का स्थान इस आंकड़े के आधार पर अखंड भारत में दसवां, वहीं केवल राज्यों में सातवां है। लिंगानुपात। लिंगानुपात का अर्थ प्रति एक हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या है। इस भाग में लिंगानुपात सिर्फ शून्य से छः वर्ष के बच्चों के संदर्भ में देखा गया है। संपूर्ण छत्तीसगढ़ में यह अनुपात नौ सौ उनहत्तर प्रति हजार है। सर्वाधिक कम अनुपात रायगढ़ जिले में एवं सर्वाधिक अनुपात दंतेवाड़ा जिले में दर्ज की गई है। इन आंकड़ों के आधार पर यदि भारत में प्रदेश का स्थान देखें तो यह चौथा है। कुल लिंगानुपात की बात करें तो छत्तीसगढ़ में प्रति हजार पुरुष जनसंख्या पर महिलाओं की संख्या नौ सौ इक्यानवे है। 2001 के नौ सौ नवासी से दो अंक की वृद्धि के साथ। नौ सौ इक्यानवे और नौ सौ नवासी में कंफ्यूजन दूर करने के लिए एक छोटा सा ग्राफिक मैंने डाला हुआ है, उसे ध्यान में रखें।
जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि जो विकसित मैदानी जिले हैं उनमें जनसंख्या का अनुपात बहुत कम है, जिसमें राजधानी जिला रायपुर नौ सौ तिरसठ अंक के साथ प्रथम स्थान पर है सबसे कम में। और यदि सर्वाधिक देखें तो कोंडागांव जिला 1033 लिंगानुपात के साथ सर्वोच्च स्थान पर है, उसके बाद दंतेवाड़ा और उसके बाद फिर बालोद जिला। लिंगानुपात की दृष्टि से छत्तीसगढ़ का भारत में केवल राज्यों में स्थान चौथा है एवं संघ शासित प्रदेशों के साथ यह पांचवें पायदान पर है। कंक्लूड करने से पहले और डेटा देख लेते हैं थोड़ा सा। लिंगानुपात राज्यों में, जीरो से छः वर्ष के बच्चों में, अनुसूचित जाति में, अनुसूचित जनजाति में, ग्रामीण क्षेत्रों में एवं शहरी क्षेत्रों में। आज की क्लास में बस इतना ही। सो मिलते हैं अगले भाग में। Thank you.